नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। दोस्तों, what an performance by ICICI bank. Market कहीं की कहीं हो, मार्केट अपने 52 वीक हाई से बेशक थोड़ी ही दूर हो, बहुत सारे स्टॉक इस बीच में काफ़ी करेक्ट हो गए, बट ये स्टॉक देखिए क्या परफॉर्मेंस है। लेटेस्ट 52 वीक हाई, मैंने नया नाम दिया है। आज इसने फ्रेश 52 वीक हाई लगाया है स्टॉक मार्केट में लगभग 869.90 का, और 869.20 पे ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। मैं कहना ये चाहता हूं कि फ्रेश 52 वीक हाई पे ट्रेड कर रहा है, लगाया नहीं है, ट्रेड कर रहा है। दोस्तों, इन दोनों शब्दों में बहुत फर्क होता है। 65 लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं, 1.1 करोड़ शेयर्स का एवरेज वॉल्यूम है इस स्टॉक में, यानी कि वॉल्यूम्स तो उतने नहीं आए हैं अभी तक, सेकंड हाफ पड़ा है पूरा, एक बज के अड़तीस मिनट का समय हो रहा है। ट्रेडेड वैल्यू देखें तो कहीं ना कहीं मोस्ट एक्टिव स्टॉक्स में ये सातवें आठवें नंबर पे अभी ट्रेड कर रहा है। 562 करोड़ का टर्नओवर हो चुका है इस स्टॉक में। काफी अमेजिंग रिटर्न्स दिए हैं। एंड ये वही स्टॉक है, आपको मैं बता दूं, जहां पोर्टफोलियो पिक्स में मैंने आपके साथ 690 के लेवल्स पे 900 850 के टारगेट 12 से 6 महीने के दिए थे, एंड ऑलमोस्ट 2 से 3 महीने में स्टॉक टारगेट डन है। एंड बहुत सारे स्टॉक ऐसे हैं जो उस गिरावट में मैंने आप सभी के लिए वैल्यू पिक दी थी, पोर्टफोलियो स्टॉक्स, एंड जो काफी अच्छे रिटर्न्स दे रहे हैं, but ICICI one of them जो सबसे ज्यादा रिटर्न दे रहा है, उनमें से एक है जो सबसे ज्यादा रिटर्न दे रहा है। स्टॉक में जो तेजी शुरू हुई है एग्जैक्टली 690 रुपीज से ही शुरू हुई है, एंड स्टॉक 27% भाग चुका है one sided without any correction, यानी बिना किसी करेक्शन से स्टॉक भागे जा रहा है। कहां तक जाएगा इसका ना आपको पता ना मुझे पता, बट मुझे ऐसे स्टॉक्स में मैंने जो मार्केट में नोटिस करा है वो ये कि जिस दिन शार्प तेजी आए, यानी फोमो को लोग हो जाए, मतलब फियर ऑफ मिसिंग आउट हो कि भाई अब खरीद लो, उस दिन ही प्रॉफिट बुकिंग का समय आएगा। अभी तो स्लोली स्लो मूवर में एक तरीके से धीरे धीरे जा रहा है, लेकिन जिस दिन ये 3-4% का जंप आपको शार्प स्पाइक के साथ दिखाए, वहां सावधान हो जाना। ये धीरे धीरे करके लगभग 880 टू 900 की तरफ जा रहा है। वहां पे आपको मैं कहूंगा जिन्होंने मेरे कहने से खरीदा या फिर अपने हिसाब से खरीदा, 840 पे भी मैंने वीडियो बनाई थी, या मैंने तो आपके लिए फ्रेश बाइंग तो हालांकि तब भी मैंने आपको हिम्मत ही नहीं हो रही थी यार ऐसी मार्केट में, मतलब मार्केट काफी अच्छी है बट मार्केट में 52 वीक हाइज नहीं लग रहे हैं इस टाइम, अच्छा, और बैंकिंग स्टॉक में ज़्यादा नहीं, तो इसलिए मैंने आपको फ्रेश रिकमेंडेशन नहीं दी, बट जिसके पास उसे होल्ड करने को कहा था। एंड देख लीजिए आप नतीजा, क्या अभी खरीद सकते हैं, इसका जवाब क्या होगा, एंड खरीदना चाहिए तो क्या एसएल के साथ खरीदें, क्योंकि देखिए इस टाइम अगर आप खरीदोगे तो आपको एक एसएल तो मेंटेन करना ही पड़ेगा, क्योंकि फ्रेश 52 वीक हाइज लग रहे हैं। अगर यहाँ से करेक्शन होती है तो 10% की नॉर्मली हो जाएगी, यार 26% का स्टॉक वन साइडेड रैली दे रहा है, 10% करेक्ट भी हो जाएगा तो क्या ज़्यादा करेक्ट हुआ, तो बट आपके लिए आप यहाँ खरीद लोगे तो बड़ा करेक्शन हो जाएगा वो। इसी पे बात करता हूँ, क्या लेना चाहिए तो कौन से स्टॉप लॉस के साथ, क्या टारगेट रखने चाहिए, अब कितनी गुंजाइश है, इसके बारे में बात करता हूँ। तो चलिए दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा। मैंने अभी अभी एक पोल करा था कि कौन से अकाउंट में आ, मतलब कौन सी ब्रोकिंग फर्म में आपका डीमेट अकाउंट है, तो मेरे पास मैक्सिमम जो रिप्लाईज आ रहे हैं वो मैं आपको नहीं बता रहा, बट I think grow के हैं सबसे ज्यादा कमेंट्स जो हैं वो, बट मेरे पास सबसे कम Paytm Money के, एंड ये मुझे बहुत शॉकिंग लग रहा है। मैं आपसे कह रहा हूं, अगर आप Paytm Money पे एक बार अपना डीमेट अकाउंट ओपन करोगे तो आप फील करोगे, रियलाइज करोगे कि वहां कितने अच्छे फीचर्स हैं आपके पास, एंड वो इस टाइम सबसे तेज ग्रो करने वाली एप्लीकेशन है जो सबसे तेज कहीं ना कहीं ग्रो हो रही है। तो मैं आपसे कहना चाहता हूं, अगर आपका अकाउंट, आपका डीमेट अकाउंट Paytm Money में नहीं है एंड आप एक ट्रेडर हो, तो आपको एक बार डीमेट अकाउंट Paytm Money में ओपन करना चाहिए। ओपनिंग चार्जेस बिल्कुल फ्री है, कोई चार्ज नहीं लगेगा आपका, सिंपल सा प्रोसेस है, वही ऑनलाइन केवाईसी हो जाएगी पांच मिनट में। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में एंड कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, पिन कर दूंगा मैं, वहां से आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करो। एंड अगर आप एक ट्रेडर हो, इंट्राडे या फिर एफएनओ ट्रेडर, तो आप फील करोगे यार this is the best application where you can trade. यहाँ पे आपको बहुत अच्छे अच्छे फीचर्स मिलते हैं, तो एक बार जरूर मेरे कहने से आप यहाँ पे काम करके देखना। एंड आप यहाँ पे काम स्टार्ट करते हो तो मैं अपने पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ऐड करूंगा, जहां मैं कम्युनिटी बना रहा हूं आप जैसे सारे क्लाइंट्स की, जहां आप लोग मिलके सब काम कर सकते हो। तो ये मेरा एक मोटिव है जहां मैं सबको एक साथ लाना चाहता हूं। तो आप डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा एंड कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा। दोस्तों ICICI Bank के बारे में बात करें तो फ्रेश एंट्री के लिए मुझे अभी भी हिम्मत नहीं आ रही बोलने की, बट ये स्टॉक जिस हिसाब से स्लोली जा रहा है, आपके लिए एसएल भी अगर मैं दूं तो एक 820 का बन रहा है, जो मेरे हिसाब से बहुत दूर हो जाएगा। बट जो भी लेता है आप एक अपनी रिस्क के अकॉर्डिंग, ट्रेड के अकॉर्डिंग एसएल रखें एंड उस पर जरूर फॉलो करें उसको, इनकेस नीचे आना शुरू होता है तो। बट आपके लिए टारगेट्स 900 तक के निकल के आ रहे हैं, मुझे कहीं ना कहीं 890, 95 रुपीज़ तक ये स्टॉक जा सकता है, वहां पे आप प्रॉफिट बुक करें, ये मेरी आपसे कहीं ना कहीं गुजारिश होगी। वहीं अगर आप बैंकिंग में ही बने रहना चाहते हैं तो अब आप मेरी सेकंड प्रेफर्ड पिक के साथ अपनी पोजीशन को शिफ्ट कर लीजिए, जिसने मेरे कहने से 700-600 रुपए के आसपास ICICI Bank को बाय करा है, कोटक बैंक में आप शिफ्ट हो जाइए। वो स्टॉक करेक्टेड भी है, यहाँ से गुंजाइश भी ज़्यादा है। हालांकि अभी ICICI Bank परफॉर्म बहुत शानदार कर रहा है क्योंकि भाई नंबर्स बहुत शानदार हैं, बट मुझे लगता है अगर आप फॉर नेक्स्ट 12 मंथ्स का टारगेट ले तो ICICI Bank लगभग 950 तक जा सकता है, लेकिन कोटक बैंक यहाँ से 2200-2300 रुपये तक का इजीली हो सकता है। तो वो आपकी एक कहीं ना कहीं वॉच लिस्ट में होना चाहिए। तो ये मेरी पूरी वीडियो, होप आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.